राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको कार्तिक मास के महात्म्य का 17वां अध्याय सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको यह अध्याय अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में जय हो राधा कृष्ण जी की जरूर लिखें। धन्यवाद। उस समय शिव जी के गण प्रबल थे। उन्होंने जलंधर, शुंभ, निशुंभ, महासुर, कालनेमी आदि के पराजित कर दिया। यह देखकर सागर पुत्र जलंधर एक रथ पर, जिस पर लंबी पताका लगी हुई थी, चढ़ाकर युद्ध भूमि में संग्राम करने लगा। इधर जय और शील नामक शंकर के गण भी संग्राम में तत्पर होकर गरजने लगे। इस प्रकार दोनों सेनाओं के हाथी, घोड़े, शंख, भैरी तथा दोनों प्रकार के सिंहनाद से धरती त्रस्त हो गई। उसके बाद जलंधर के कुहरे के कारण बाणों को चला धरती से लेकर आकाश तक व्याप्त कर दिया और नंदी को 5, गणेश को 5 तथा वीरभद्र को एक साथ ही 20 बाण मारकर उनके शरीर में छेद कर दिया और मेघ के समान गर्जना करने लगा। यह देखकर रुद्रपुत्र कार्तिकेय ने भी दैत्य जलंधर को अपनी शक्ति से उठा के मारा और घोर गर्जन किया, जिसके आघात से वह धरती पर गिर पड़ा। परंतु वह इतना बली था कि जल्दी से उठकर खड़ा हो गया और क्रोध से कार्तिकेय पर जाकर गदा का प्रहार कर दिया। ब्रह्मा जी के वरदान की सफलता के लिए शंकर पुत्र कार्तिकेय पृथ्वी पर सो गए। गणेश जी और नंदी भी गदा के प्रहार से व्याकुल होकर धरती पर गिर पड़े। वीरभद्र पर परिध का प्रहार किया, जिससे वीरभद्र का सिर फट गया और रक्त बहने लगा। वह व्याकुल होकर धराशायी हो गया और उसको धरती पर गिरा देख शंकर जी के गण चिल्लाते हुए युद्ध भूमि छोड़कर बड़े वेग से भाग निकले। तो आज मैंने आपको कार्तिक मास के महात्म्य का 17वां अध्याय सुनाया। अगर आपको यह पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके पुण्य कमाएं। धन्यवाद।